हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है computerwarriors यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम लोग GST लेक्चर नंबर थ्री पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग जून मंथ की एंट्री के बारे में स्टडी करेंगे। बेसिकली जून मंथ में कुछ खास एंट्रीज की नहीं गई है। अगर आप प्रीवियस वीडियो देखे हो मई मंथ की, तो same to same June month की, बस थोड़ा मनी ऊपर नीचे हुआ कि कुछ पैसे ज़्यादा एक्सपेंस किए गए, कुछ पैसे कम एक्सपेंस किए गए, लेकिन most of the question same है। इस क्वेश्चन को कराने का मेरा रीज़न ये है क्योंकि जो बेस बनाना है वो इसी क्वेश्चन तक बेस रहेगा। जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें मैं आपको GST बताऊंगा। GST को बताने के बाद GST को कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं, कैसे यूजेस होता है, अगले लेक्चर से GST स्टार्ट हो जाएगा। तो आज क्या करेंगे, आज कंप्लीट जो कल पढ़ाए थे उसी को आज रिवीजन करके उसका बेस बनाएंगे, then कल से हम लोग GST स्टार्ट करेंगे। ठीक है, जैसा कि मैंने बताया था GST को बनाने के लिए सबसे पहले कंपनी स्टैब्लिश किया जाता है और बेस पहले क्रिएट किया जाता है। बेस क्रिएट करने के बाद फिर GST स्टार्ट की जाती है। ठीक है, इनिशियली कोई भी कंपनी में GST स्टार्ट नहीं होती है। तो हमारा जून मंथ का एंट्री रेडी है। तो पहला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, सेम है। देखिए, अगर प्रीवियस लेक्चर आप लोगों ने देखा होगा तो क्वेश्चन आपको सेम दिख रहा होगा। Mister Ratan Tata petty cashier submitted the expense statement for the money of May. मतलब मई मंथ में जो भी एक्सपेंसेस की गई है उसका पैसा कहाँ से गया है, पीटी कैश से गया था। और सर पीटी कैश क्या होता है, मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था। पीटी कैश वह होता है जो बल्क ऑफ मनी में से थोड़ा सा अमाउंट साइड में रखते हैं ताकि जब कैलकुलेशन हो, जब एक्सपेंस हो तो उस बल्क ऑफ मनी में ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े, इस स्मॉल क्वांटिटी ऑफ मनी से हम लोग ट्रांजेक्शन कर सके। इसे कहते हैं हम लोग पीटी कैश। पीटी कैश का सीधा एग्जाम्पल है हमारा क्या, गुल्लक। गुल्लक में हम लोग थोड़े पैसे जमा करके रखते हैं ताकि इन फ्यूचर काम आए, कोई छोटे मोटे खर्चे में काम आ सके। ठीक है, तो हमारा पहला एक्सपेंस क्या है, टेलीफोन एक्सपेंस कितने का है, 600 का बिल आया टेलीफोन एक्सपेंस का। दूसरा हमारा क्या है, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, 1100 का बिल आया इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस का। ठीक है, और कन्वेंस एक्सपेंसेस 400 का कन्वेंस एक्सपेंसेस है, ऑफिस एक्सपेंसेस 700 का ऑफिस एक्सपेंसेस है। मैं आज के लेक्चर में बहुत फास्ट बताऊंगा क्योंकि प्रीवियस लेक्चर जो आप लोग देख चुके हैं सेम टू सेम सिमिलरली सारा वैसा का वैसा ही है। पिछले लेक्चर में जितने डिटेल वाइज बताया था, आज के लेक्चर में थोड़ा फास्ट बताऊंगा। ओके, अगर जो आज पहली बार इस लेक्चर में आए हो, प्रीवियस लेक्चर प्लीज देख के आए। तो डेबिट क्या हो जाएगा, ये चारों एक्सपेंसेस हमारे डेबिट हो जाएंगे। ओके, क्रेडिट में क्या आ जाएगा, पीटी कैश, क्योंकि पीटी कैश से हमें क्या किए हैं, पीटी कैश से हम लोगों ने पेमेंट किया है। लेजर किन्हीं के भी नहीं बनेंगे क्योंकि प्रीवियस लेक्चर में लेजर बने हुए थे। अंडर किसके जाएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और वाउचर पेमेंट हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग कहाँ जाएंगे, टैली में जाएंगे और टैली में सबसे पहले क्या करेंगे, ये देखिए करंट डेट क्या बता रहा है, मंडे 2 मई 2022।
सबसे पहले हम लोग डेट को चेंज करेंगे, F2 press करेंगे। अब डेट आ गया वन डैश सिक्स एंटर, तो क्या आ गया हमारा एक जून 2022। ओके, एंट्री करने के लिए हम लोग कहाँ जाएंगे, अकाउंटिंग वॉचर में जाएंगे, एंटर प्रेस करेंगे, F5 में पेमेंट वॉचर में आ गए। अब पेमेंट वॉचर में आने के बाद हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला एक्सपेंस क्या हमारा, टेलीफोन एक्सपेंस, टी प्रेस करेंगे, टेलीफोन एक्सपेंस को सिलेक्ट करेंगे। टेलीफोन एक्सपेंस कितने का है हमारा, 600 का। अब देखिए यहाँ पे आपसे कॉस्ट कैटेगरी और कॉस्ट सेंटर पूछा है, लेकिन टेलीफोन एक्सपेंस में कॉस्ट कैटेगरी कॉस्ट सेंटर नहीं इनेबल करना था वो। तो टेलीफोन एक्सपेंस लेजर को एडिट करने के लिए हम क्या प्रेस करते हैं, control plus enter. Control plus enter press करेंगे तो हम लोग क्या पहुंच जाएंगे, अल्टरेशन फॉर्म में पहुंच जाते हैं। अब अल्टरेशन फॉर्म में जाके हम लोग एंटर एंटर करेंगे और किसको चेंज करना था, कॉस्ट सेंटर आर एप्लीकेबल को हमें नो करना, ठीक है। अब एंटर करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट ऑल करेंगे। प्राइस क्या था, छः सौ रुपये। Then फिर से डी प्रेस करेंगे, then क्या है, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस, ई प्रेस करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस को सेलेक्ट करेंगे, फिर एंटर करेंगे। प्राइस क्या है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस का, ग्यारह सौ। अब फिर एंटर करेंगे तो फिर से हमसे कॉस्ट कैटेगरी पूछा जाए, लेकिन इसमें भी बाय डिफॉल्ट इनेबल हो चुका है कॉस्ट सेंटर। तो हम स्केप की से बाहर जाएंगे, बैक स्पेस से इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस में जाएंगे। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस में जाने के बाद कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे, अल्टरेशन फॉर्म में चले गए। अल्टरेशन फॉर्म में जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, एंटर एंटर करके कहाँ पहुंचेंगे, जहां हमें चेंज करनी है। चेंज हमें कहाँ करना है, cost centre are applicable no, इसे नो करना है। एंटर करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट ऑल करेंगे। किससे करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट ऑल करेंगे। प्राइस हमारा ग्यारह सौ रुपया हो गया। अब हमसे क्रेडिट पूछा रहा है, लेकिन क्रेडिट नहीं, हमारे पास चार डेबिट अकाउंट थे, तो पहला दो डेबिट अकाउंट हो गया, फिर डी प्रेस करेंगे, ये थर्ड हमारा डेबिट अकाउंट है। थर्ड क्या है, कन्वेंस एक्सपेंसेस, सी प्रेस करेंगे, कन्वेंस एक्सपेंसेस को सिलेक्ट करेंगे। कन्वेंस एक्सपेंसेस का प्राइस क्या है, four hundred rupees. Okay, four hundred rupees type करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। अब कन्वेंस एक्सपेंसेस को भी जब एंटर प्रेस किया तो फिर से हमसे कॉस्ट कैटेगरी मांगा जा रहा है। जितने भी एक्सपेंस थे ना सभी में by default cost centre enable हो चुका था, सबको हम लोग एक एक करके डिसेबल करेंगे क्योंकि हमें इसका use conveyance expenses, electricity bill और टेलीफोन एक्सपेंसेस में नहीं है। कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे, अल्टरेशन फॉर्म में पहुंच गए। अब अल्टरेशन फॉर्म में पहुंचने के बाद एंटर एंटर करके उस प्लेस में जाएंगे जिस प्लेस को हमें एडिट करना है। हमें क्या करना है, cost centre are applicable no करना है। किसमें, कन्वेंस एक्सपेंसेस में। नो करने के बाद कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, एंटर करेंगे। अब फिर से हमसे क्या पूछा है, क्रेडिट पूछा है। अब क्रेडिट नहीं, हमें एक और लास्ट डेबिट इनपुट करना है, तो डी प्रेस करेंगे, डेबिट आ गया। अब लास्ट डेबिट हमारा क्या है, ऑफिस एक्सपेंसेस। अब ऑफिस एक्सपेंसेस कितने का था, सात सौ रुपये।
अब जैसे मैं एंटर करूंगा हमसे कॉस्ट कैटेगरी पूछा जा रहा है। अब फिर से हमें क्या करेंगे, अब स्केप की से बाहर जाएंगे, बैक स्पेस से ऑफिस एक्सपेंसेस में जाएंगे, कंट्रोल प्लस एंटर को प्रेस करेंगे, एंटर एंटर करके कहाँ जाएंगे, cost centre are applicable no, इसे नो करेंगे, कंट्रोल एस से एक्सेप्ट ऑल करेंगे, ठीक है। देन एंटर प्रेस करेंगे, क्रेडिट में हमारा क्या आ गया, पीटी कैश। जो हमारा पेमेंट था वो किससे किया गया था, पीटी कैश से किया गया था, ठीक है। तो पीटी कैश में हमारा कितने का पेमेंट था, दो हजार आठ सौ रुपये, ठीक है। एंटर करेंगे, एंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे। यही एंट्री मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी बताया था, बस अमाउंट थोड़ा ऊपर नीचे था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, mister Ratan Tata paid cash six thousand seven hundred rupees toward salary of April month as per given below salary maintenance using cost centre and cost category. Same previous question salary दी गई है, लेकिन जून मंथ में कितनी कितनी सैलरी दी गई है, सबको एक एक मंथ की सैलरी दी गई है। ममता शर्मा को पाँच हज़ार, तीन हज़ार, तीन हज़ार, अढ़ाई हज़ार। जब मई मंथ में हम लोग देखे थे तो सबको हाफ हाफ सैलरी दी गई थी, लेकिन जून मंथ में सभी को उनके फुल फुल सैलरी मतलब एक मंथ की टोटल सैलरी दी गई है। अब इसको हम लोग कॉस्ट कैटेगरी कॉस्ट सेंटर में कैसे करेंगे, कल जैसे किए थे वैसे ही आज भी करेंगे, ठीक है। उससे पहले हम लोग समझेंगे डेबिट में क्या जाएगा और क्रेडिट में क्या जाएगा। डेबिट में होगा सैलरी, क्योंकि हम लोग को पता है सभी प्रकार के खर्च एवं हानि हमारे डेबिट में जाते हैं, और क्रेडिट में क्या जाएगा, कैश, क्योंकि सारे पैसे कैसे दिए जा रहे हैं, बाय कैश दिए जा रहे हैं। अंडर वगैरह सब लेजर अंडर बना हुआ है, वॉचर हो जाएगा पेमेंट, ठीक है। पेमेंट वॉचर में गए, एस प्रेस करेंगे, सैलरी को सेलेक्ट करेंगे, एंटर करेंगे। सैलरी कितने का था हमारा, तेरह हजार पाँच सौ रुपये के सैलरी थे। देन हमसे सैलरी कॉस्ट कैटेगरी क्या हो गया, सैलरी, क्योंकि हम सभी को सैलरी देख रहे हैं। फिर एंटर करेंगे, ममता शर्मा को हम लोगों को कितना दिए, पाँच हजार रुपये। ममता शर्मा एंटर किए, प्राइस कितना है ममता शर्मा का सैलरी, फाइव थाउजेंड रुपीज। देन क्या है, राजेश संगवान, आर प्रेस करेंगे, राजेश संगवान को सिलेक्ट करेंगे, कितने का सैलरी है राजेश संगवान का, थ्री थाउजेंड रुपीज। नेक्स्ट कौन है, मनोज राठौर, एम प्रेस करेंगे, मनोज राठौर को सेलेक्ट करेंगे, मनोज राठौर का कितना सैलरी है, three thousand rupees. Then last हमारा कौन बच गया, महेंद्र सिंह। महेंद्र सिंह को सेलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिकली उनका सैलरी आ जाएगा, जो रिमेनिंग सैलरी होगा वो महेंद्र सिंह का होगा। टोटल हमारा सैलरी कितना था, तेरह हजार पाँच सौ रुपये। सबको सैलरी देते देते लास्ट तेरह हजार पाँच सौ रुपये कंप्लीट हो गया। देन एंटर करेंगे और बाई कैश दिया गया है, बाई चेक दिया गया है, बाई पीटी कैश, तो बाई कैश दिया गया। अब एंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, mister Ratan Tata issue a cheque of five thousand towards rent of office and godown for the month of May. May month का क्या किया गया, रेंट के लिए चेक इशू किया गया। चेक कितने का, फाइव थाउजेंड रुपीज। लेकिन ऑफिस रेंट का प्राइस क्या है, थ्री थाउजेंड रुपीज और गोडाउन का two thousand rupees, total five thousand rupees. इसको भी हम लोग को कैसे करना, कॉस्ट सेंटर और कॉस्ट कैटेगरी के यूजेस से। डेबिट में क्या हो जाएगा, रेंट, क्रेडिट में क्या हो जाएगा, H D F C bank, क्योंकि बैंक से चेक से पैसा जा रहा है, ठीक है। और वॉचर पेमेंट, क्योंकि भुगतान किया जा रहा है। टैली में जाएंगे, आर सेलेक्ट करेंगे, रेंट को सेलेक्ट किए, सेलेक्ट करने के बाद रेंट हमारा कितना है? फाइव थाउज़ेंड रुपीज़। अब रेंट कॉस्ट कैटेगरी में क्या जाएगा? रेंट जाएगा। पहला क्या है? ऑफिस हमसे पूछा, ऑफिस में कितने के रेंट दिए गए हैं? थ्री थाउजेंड रुपीज़। देन हमारा क्या है? गोडाउन, गोडाउन में कितने के? टू थाउजेंड रुपीज़। समझ गए? एंटर एंटर करके, और क्रेडिट में क्या होगा? H D F C bank, क्योंकि बाय चेक पेमेंट किया गया है। एंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। हमारा थर्ड क्वेश्चन भी कंप्लीट। नेक्स्ट क्या है? Mister Ratan Tata purchase stationery in cash eight hundred rupees. तो डेबिट में स्टेशनरी हो जाएगा, क्रेडिट में कैश हो जाएगा, वाउचर पेमेंट हो जाएगा। एस प्रेस करेंगे, स्टेशनरी को सेलेक्ट करेंगे, कितने का है? 800 का स्टेशनरी है, और क्रेडिट में क्या हो जाएगा? कैश। एंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे। ये छोटा मोटा क्वेश्चन हम लोग एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बाय डिफॉल्ट सीधा हम लोग क्या करेंगे? एंट्री करेंगे टैली में। नेक्स्ट क्या है? Mister Ratan Tata transfer cash 8000 into PT cash, मतलब बल्क ऑफ अमाउंट से 8000 निकाल के पीटी कैश में ट्रांसफर कर दिया। बल्क ऑफ अमाउंट कितना? 18 लाख का जो उसका कैपिटल था उसमें से 8000 निकाल के कहाँ जमा कर दिया? पीटी कैश में। जो छोटा अमाउंट है उससे आप ट्रांजैक्शन करेंगे तो आप बल्क ऑफ अकाउंट में ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। डेबिट में क्या हो जाएगा? पीटी कैश, क्रेडिट में क्या हो जाएगा? कैश। लेजर अंडर किसी के भी नहीं बनेंगे, वाउचर हो जाएगा कॉन्ट्रा, ओके। अब सर पीटी कैश डेबिट में कैसे हुआ? क्योंकि पीटी कैश एक पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट में पाने वाले को डेबिट करते हैं। पीटी कैश क्या कर रहा है? पैसा प्राप्त कर रहा है, ठीक है, और कैश में जाने वाले को क्रेडिट। तो सिंपली हम लोग कहाँ जाएंगे? टैली में गए, एफ फोर प्रेस किए, कॉन्ट्रा वाउचर में आ गए। क्रेडिट में कौन है? क्रेडिट में कौन है? कैश, सी प्रेस किए, कैश को सेलेक्ट किए। कैश कितने का था? एट थाउजेंड रुपीज। और डेबिट में कौन है? PT cash, PT cash select किए, अब एंटर एंटर करके एक्सेप्ट किए। ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Mister Ratan Tata issue a cheque of two thousand rupees of digital printers. मतलब जो पिछले मंथ में हम लोग देखे थे कि 2000 का बिल आया था डिजिटल प्रिंटर्स के द्वारा, जून में क्या किया है रतन टाटा ने? उस बिल को पे किया गया है, बाय चेक पे किया गया। तो डेबिट में कौन हो जाएगा? डिजिटल प्रिंटर्स, एंड क्रेडिट में क्या हो जाएगा? H D F C bank. Ledger किसी का बनेगा? नहीं बनेगा। अंडर किसी का बनेगा? नहीं बनेगा। और वॉचर हो जाएगा पेमेंट। हम लोग कहाँ जाएंगे? टैली में जाएंगे, एफ फाइव प्रेस करेंगे, पेमेंट वॉचर में आ गए। डेबिट में क्या हो जाएगा? डी प्रेस करेंगे, डिजिटल प्रिंटर को सेलेक्ट करेंगे, टू थाउजेंड रुपीज़ टाइप करेंगे। और आप यहाँ भी देख सकते हैं करंट बैलेंस क्या बता रहा है, टू थाउजेंड रुपीज़, मतलब दो हज़ार रुपये का क्या था, पैसा बाकी था। तो टू थाउजेंड रुपीज़ टाइप करेंगे, ऑन अकाउंट एंटर एंटर किए, क्रेडिट में क्या हो जाएगा? H D F C bank, क्योंकि बाय चेक पेमेंट किया गया। एंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे। And next and the last entry of this lecture is the Mister Ratan Tata withdraw cash five thousand rupees for personal use. हम लोग कल के लेक्चर में भी देखे थे कि लास्ट क्वेश्चन में भी मिस्टर रतन टाटा ने कुछ पैसे निकाले थे। पिछले क्वेश्चन में चार हज़ार निकाले थे, इस क्वेश्चन में पाँच हज़ार निकाले हैं। तो डेबिट क्या हो जाएगा, विड्रॉ हो जाएगा, क्रेडिट कैश हो जाएगा, लेजर अंडर किसी के भी नहीं बनेंगे क्योंकि ऑलरेडी बने हुए हैं, और वॉचर हो जाएगा पेमेंट। तो हम लोग कहाँ जाएंगे, टैली में जाएंगे, एफ फाइव में आ गए, ऑलरेडी पेमेंट वॉचर में है। डेबिट में हो जाएगा विड्रॉ, विड्रॉ को सेलेक्ट करेंगे, कितने का विड्रॉ किया गया है, five thousand rupees by cash. Credit में क्या हो जाएगा, कैश। एंटर एंटर करके इस एंट्री को भी हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे। अब स्केप की से हम लोग बाहर जाएंगे और डिस्प्ले में जाके देखेंगे कि आज के डे बुक में हम लोगों ने कितने क्वेश्चंस किए हैं, कितनी एंट्रीज की है। डे बुक में गए, एंटर किए, alt plus F one press करेंगे, डिटेल वाइज हमारा टोटल सेवन का सेवन क्वेश्चन बता रहा है। ये first question, second question, third question, fourth question, fifth, six, seven, ये टोटल सेवन का सेवन क्वेश्चन है जो आज हम लोगों ने देखे, समझे और जाने। ठीक है, डे बुक देख लिया, अब स्केप की से बाहर जाएंगे और ट्रायल बैलेंस देखेंगे। ट्रायल बैलेंस में जब हम लोग एंटर करेंगे तो ये हमारा ट्रायल बैलेंस दिखा रहा है। ओके, अब alt plus F one press करेंगे। जब हम लोग कल का ट्रायल बैलेंस देख रहे हैं तो हमारा क्या था, ग्रैंड टोटल अट्ठारह लाख दो हज़ार रुपये थे। लेकिन मैंने क्या बताया था, कब तक रहेंगे वो, जब तक जो दो हज़ार का लाइबिलिटीज़ आया था, मतलब दो हज़ार का उधार जो आया था मिस्टर रतन टाटा के ऊपर, वो इसमें इनपुट हो गया था। आज जैसे ही उधार को चुका दिए तो जो अट्ठारह लाख का कैपिटल था वो वापस अट्ठारह लाख का कैपिटल ही हो गया। ठीक है, ये है हमारा टोटल ट्रायल बैलेंस। सभी अकाउंट को, सभी अमाउंट को अच्छे से मैनेज करेंगे, अच्छे से चेक करेंगे। जब आप प्रैक्टिकल करेंगे तो सभी अमाउंट को मैच करेंगे कि आपका भी सही आ रहा है कि नहीं। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे एंट्रीज ऐसे होते हैं कि अगर गलत टाइप हो गए, अमाउंट ऊपर नीचे आप लोगों ने टाइप कर दिया तो हमारा ग्रैंड टोटल, हमारा ट्रायल बैलेंस गलत आ सकता है, तो हमारा प्रॉफिट लॉस एक्सपेंसेस में भी थोड़ा डिफरेंस देखा जा सकता है। आप एक अकाउंटेंट है तो अकाउंटेंट का काम क्या होता है, हर एक बैलेंस को क्लियरली एंड सॉफ्टली एंटर करना और उसे चेक करना। ठीक है, तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। कल फिर मिलेंगे GST के साथ, complete and detail wise study करेंगे कल GST का। आज के लिए इतना ही, thank you.